आज की क्लास में पांच कॉन्सेप्ट्स ऐसे कराऊंगी जिसके ऊपर आपकी कमांड अच्छी होगी, तो मान लीजिए आपकी अंग्रेजी अच्छी ही होगी। रीजन बीइंग, जो मेन जो हमारे वर्ब्स यूज होते हैं is, am, are, was, were, जो आपको प्रेजेंट और पास्ट वाले वाक्यों में इस्तेमाल होते हैं, इनका एक्सटेंसिव यूज, मतलब ये हर पॉसिबल तरीके से कैसे कैसे यूज हो सकता है, ये आपको जानना जरूरी है जब आप फ्लुएंसी की बात करते हैं। क्लास को चलिए शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, क्योंकि यार बहुत मेहनत लगती है इस तरीके से सोच करके एक you know progressive approach के साथ क्लास को लाने की, ताकि आपको बेहतर तरीके से चीजें समझ में आए, आपकी अंग्रेजी अच्छी हो। सबसे पहले बात करेंगे इज की। जब ये टू के साथ सिंपली इस्तेमाल होता है, यानी कि इज और टू लग के जब ये इस्तेमाल होता है, तो ये ऐसे वाक्यों की ट्रांसलेशन में यूज होगा जिस हिंदी वाक्य में आप को है का इस्तेमाल कर रहे हैं, और इज है क्योंकि, तो ये जो है रूल जो है वो इज वाला ही लगेगा। जाहिर सी बात है, आपको पता है इसका रूल क्या है, that is he, she, it और कोई भी नाम। ठीक है, पता है, वेरी गुड कि इसका रूल तो भाई हमें पता है, नहीं पता है तो सीख लीजिए। इज का इस्तेमाल आप हमेशा ही, she, it और किसी भी नाम के साथ करते हैं। जब मैं नाम की बात करूं तो मेरा नाम, आपका नाम, आपके दोस्त का नाम, आपके भाई बहन का नाम, किसी का भी नाम हो सकता है। ठीक है, तो वह जाने को है, कहेंगे simply he is to go. He is to go. ये कब यूज करता है हम लोग हिंदी में इसको कब यूज करते हैं, याद करके देखिए। जस्ट आप निकलने वाले होते हैं, गेट पे ही खड़े हैं कि बस अब निकल रहे हैं, है ना, तो कहेंगे he is to go. Clear? Structure क्या फॉलो होगा? बहुत ही बेसिक सा structure फॉलो होगा। सब्जेक्ट रहेगा जो कि है वह, यानी कि ही, उसके साथ इज लगेगा, साथ में टू लगेगा और हमेशा वर्ब का पहला फॉर्म लगेगा। याद रहेगी बात। इसी के साथ हम बढ़ते हैं एम के साथ। एम के साथ जब टू का यूज होता है तो ये हो जाता है क्योंकि एम का इस्तेमाल है ना, तो आई के साथ एम यूज होता है, तो आई का इस्तेमाल जब भी हम करते हैं तो वाक्य के अंत में हूं का इस्तेमाल करते हैं ना, तो को हूं अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं हिंदी में तो English translation के वक्त आपको एम टू का इस्तेमाल करना है। जैसे मैं खाने को हूं, I am to eat. Structure क्या फॉलो होगा? बस इज की जगह पर एम आ जाएगा, बाकी structure will be same. ठीक है, देखो हमेशा ना सिंपल रखा करो चीजों को, बहुत कॉम्प्लेक्स बनाओगे नहीं सीख पाओगे, सिंपल सी बात है। ये structure किसी एक का भी याद कर लोगे ना तो एम के एम जब यूज हो रहा है तो एम लगा दो, is use हो रहा है इज लगा दो, वॉज लग रहा है वॉज लगा दो, जो भी है उसको लगा करके इस एक सिंपल structure को याद रखो। पांच शब्द पढ़ाऊंगी, पच्चीस structure बताऊंगी, कभी अंग्रेजी नहीं सीख पाओगे, सीधी सी बात है।
So always keep it simple. मैं भी इसको सिंपल रखना पसंद करती हूँ और आपको भी यही सजेशन देती हूँ कि सिंपल तरीके से पढ़ा करें। आगे बढ़ते हैं, आर की बात करेंगे। Are to की बात कर रहे हैं। कब इस्तेमाल होगा? जब वाक्य के अंत में को है का इस्तेमाल हो रहा है और आर का रूल यहाँ पर लगेगा, you we दे के साथ ये इस्तेमाल होगा। स्ट्रक्चर जो है वो सेम रहेगा, सिर्फ is M के जगह पर यहाँ पर आर लग जाएगा। Subject plus are plus to plus verb का पहला रूप। याद रखें, इज हो, एम हो, आर हो, वर्ब का पहला रूप ही लगेगा जब को है, को हूं, को है के साथ इस्तेमाल हो रहा है। ठीक है, जैसे वो खेलने को है, they are to play. ये सारी बातें प्रेजेंट में हमने कर ली। पास्ट में इसी को कहना हो तो क्या कहेंगे? कहेंगे जैसे कहना हो वह जाने को थी, she was to go, मतलब कोई तैयार होकर के बैठा हुआ था, बस निकलने वाला था घर से, एंड मोमेंट पे जो है प्लान कैंसिल हो गया। तो हम लोग जब कंप्लेन करेंगे कि अरे क्या बोलें, जाना तो था, ठीक है, वो जाने को थी लेकिन प्लान कैंसिल हो गया। ठीक है, ये कब सिचुएशन है? जब आप तैयार होकर के बैठे हुए हैं लेकिन फिर प्लान कैंसिल हो गया, निकलना है बस कैब का वेट कर रहे हैं, प्लान कैंसिल हो गया। ठीक है, वैसे सिचुएशन में हम इसका यूज करते हैं, राइट right? तो इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करते वक्त वॉज टू का यूज होगा, जिसका मतलब होता है को था या को थी। को था जो है वो जाहिर सा बात है मेल जेंडर के लिए यूज होगा और फीमेल के लिए यानी कि महिलाओं के लिए को थी का इस्तेमाल करेंगे। वॉज का इस्तेमाल आई, ही, she, it और किसी भी नाम के साथ होता है। स्ट्रक्चर जो है subject plus was plus to plus verb का पहला रूप फॉलो होता है। वह जाने को थी, she was to go. उसी तरीके से वर टू का इस्तेमाल होगा जहां पर आप को थे का इस्तेमाल करेंगे और ये वॉज से कैसे अलग है, सिंपली वर का इस्तेमाल आप you we दे के साथ करते हैं जिसके साथ वॉज का इस्तेमाल नहीं होता है। तो उनको एक शब्द चाहिए तो वो हमारे पास है were, W E R E were, जो कि you we और दे के साथ इस्तेमाल होता है। Structure will be same, subject plus were plus to plus V one, was के जगह पर वर क्योंकि वर की बात कर रहे हैं हम लोग। हम खेलने को थे, we were to play, we were to play. आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे कि इसका हम मैंने क्या कहा शुरुआत में क्लास की कि is am are was were का एक्सटेंसिव यूज देखेंगे क्योंकि वो बहुत तरीके से आपके अंग्रेजी में इस्तेमाल होता है। सिंपली एक एक तरीका जान लेने से आप इंग्लिश में मास्टरी नहीं कर लेते। आप मास्टरी तो छोड़ दो, बहुत बड़ी बात होगी मास्टरी, ठीक है। आप जो बेसिक कम्युनिकेशन है ना वो भी नहीं कर सकते हो अगर बेसिक तक अपनी नॉलेज रखोगे। थोड़ा सा बढ़ा के रखो, बढ़िया रहेगा सब चीजों के लिए, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल जो है वो एबल टू के साथ भी होता है। तो एबल के बारे में मैं सिंपली आपको बता दूं, एबल जो है वो दिखाता है किसी चीज को कर पाने की क्षमता को, ठीक है।
तो is able to मतलब बन जाता है पा रहा है या सक्षम है, यानी कि कर पा रहा है या करने में समर्थ है या सक्षम है इस चीज को करने में, ठीक है। वैसी सिचुएशंस में is able to का यूज होता है। इज का इस्तेमाल ही, she, it और किसी भी नाम के साथ होता है और इसका structure होता है subject plus is able to plus verb का पहला रूप। यहां पर भी we one verb का पहला रूप ही यूज होगा जहां पर भी आप इसके साथ एबल टू का यूज करोगे। वह चल पा रहा है, he is able to walk. Am able to की बात करेंगे तो पा रहा हूं या सक्षम हूं, यहां पर एम के साथ लग रहा है तो हूं का इस्तेमाल हो जाएगा। एबल अपना रूप जो है वो कायम रखेगा। एबल का मतलब वही रहेगा, कर पाना या कर पाने की क्षमता के बारे में बात करना। आई के साथ एम का इस्तेमाल होता है, subject plus am able to plus verb का पहला रूप, यह structure हो जाएगा। मैं पढ़ पा रहा हूं, I am able to study. Are able to की बात करेंगे, पा रहे हैं या सक्षम है, इस्तेमाल इसका you, we और दे के साथ होता है। structure हो जाएगा subject plus are able to plus verb का पहला रूप, वे जा पा रहे हैं, they are able to go. ये तीनों बातें प्रेजेंट की हो गई। अब पास्ट में चलते हैं। पा रहा था या सक्षम था, कहते हैं ना वो ये करने में सक्षम था पर उसने नहीं किया, वो ये कर पा रहा था, है ना, इस तरीके की बात जब करते हैं तो वॉज एबल टू का इस्तेमाल करते हैं और वॉज जो है वो आई, ही, she, it और किन्हीं भी नामों के साथ इस्तेमाल होता है। Structure subject plus was able to plus verb का पहला रूप, वह चल पा रहा था, he was able to walk. Were able to same you we they के साथ इस्तेमाल होगा, मतलब हो जाएगा पा रहे थे या सक्षम थे, क्योंकि ये structure बेस्ड वाक्यों की ट्रांसलेशन हो रही है। Subject plus were able to plus V one का इस्तेमाल होगा structure के तौर पर, वे पढ़ पा रहे थे, they were able to read. तो यहाँ पर is am are was were का एबल टू के साथ हमने इस्तेमाल देखा। आगे बढ़ेंगे, अब हैविंग टू के साथ इस्तेमाल देखेंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट है जब आप अंग्रेजी बोलने की बात करें। तो is having to का मतलब होता है पढ़ रहा है, है ना, जिसे उसे जाना पड़ रहा है, उसे खाना पड़ रहा है, उसे करना पड़ रहा है, उसे आना पड़ रहा है, उसे खेलना पड़ रहा है, इस तरीके की बात जब आप करते हैं तो आप is having to का प्रयोग करते हैं। अब हैविंग टू का कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा तो इस तरीके के वाक्यों को ट्रांसलेट नहीं कर पाओगे, ये सीधी सी बात है विदाउट एनी बकवास, ठीक है। तो हैविंग टू का प्रयोग is am are was were के साथ जानना जरूरी है, क्योंकि पा रहा है, पा रहा था, पा रहे थे, ये सब हम लोग अपने लाइफ में यूज करते हैं, है ना। तो पढ़ रहा है आ, तो ही, she, it और नेम के साथ ये यूज होता है इसका। Subject plus is having to plus V one, उसे काम करना पड़ रहा है, he is having to work. Am having to पढ़ रहा है, यहाँ पर हूं का यूज नहीं होगा क्योंकि हम वाक्य ये डिफरेंट वाक्य है, है ना, ये सेल्फ सेंटर्ड वाक्य नहीं है, डिफरेंट वाक्य है। आई के साथ एम का इस्तेमाल होता है, सब्जेक्ट होता है, subject am having to plus V one, मुझे पढ़ना पड़ रहा है, I am having to study. Are having to पढ़ रहा है, you we दे के साथ आर का इस्तेमाल, subject plus are having to plus V one, they are having to go, उन्हें जाना पड़ रहा है।
Was having to past की बात करेंगे, पढ़ रहा था। आई, ही, she, it और किसी भी नाम के साथ इसका इस्तेमाल होगा। Subject plus was having to plus verb का पहला रूप। मुझे पढ़ना पड़ रहा था, I was having to study. Were having to पढ़ रहा था, वर का इस्तेमाल you, we और दे के साथ। Subject plus were having to plus verb का पहला रूप, ऐसे इस्तेमाल होगा structure. उन्हें जाना पड़ रहा था, they were having to go. Clear? अब अबाउट टू की बात करेंगे। अबाउट टू आप तब यूज करते हैं, अबाउट का मतलब जो है ना ऐसे एज अ वर्ड जो है वो अलग होता है, है ना, के बारे में बात करता है। लेकिन अबाउट के साथ टू जब लग जाता है और वो ये वर्ब्स के साथ इस्तेमाल होता है तो वाला है, वाली है, वाले हैं के तौर पर वो जाने वाला है, वो खाने वाली है, वो आने वाला है, वो सोने वाला था, वो खेलने वाला था, इस तरीके से ये इस्तेमाल होता है जब ये बेसिक वर्ब्स के साथ यूज होता है। जैसे is about to मतलब हो गया वाला है, ही she it name के साथ इसका इस्तेमाल। Subject plus is about to plus V one इसका structure, वह जाने वाला है, he is about to go. ठीक है, ये वाला सिचुएशन कब होता है? जब आप अभी तक तैयार नहीं हो, कहीं आपको जाना है पर अभी अभी तक आप तैयार नहीं हो, आप बस इधर उधर चहलकदमी कर रहे हो, आधे पौने घंटे में आप तैयार होकर के फिर निकलोगे। ये वाली सिचुएशन में हम लोग कहते हैं कि अरे वो जाने वाला है, वो बाजार जाने वाला है ना, वो ले आएगा, ऐसे बात करते हैं। ठीक है, वो वाली सिचुएशन को ट्रांसलेट करने के लिए अबाउट टू का यूज किया जाता है। वाला हूं, एम अबाउट टू, आई के साथ इस्तेमाल, subject plus am about to plus V one, मैं खाने वाला हूं, I am about to eat. Are about to वाले हैं, you we दे के साथ इस्तेमाल, subject plus are about to plus V one, वे लोग जाने वाले हैं, they are about to go. वाला था या वाली थी, वॉज अबाउट टू क्लियरली इस्तेमाल होगा, आई ही she it और किसी भी नाम के साथ इस्तेमाल होगा। Subject plus was about to plus V one ये structure फॉलो होगा, मैं खाने वाला था, I was about to eat. Were about to वाले थे, you we दे के साथ इस्तेमाल, subject plus were about to plus V one, वे लोग जाने वाले थे, they were about to go. तो ये सारे स्ट्रक्चर्स में हमें कॉमन क्या दिखा? हमें कॉमन दिखा एक तो सब्जेक्ट जो कि होगा ही, दूसरा इन सारे में चाहे आप नॉर्मल टू की बात करें, हैविंग टू की बात करें, अबाउट टू की बात करें, एबल टू की बात करें, सारे के सारे स्ट्रक्चर्स में वर्ब का पहला फॉर्म ही यूज होगा। देखो मैं सिमिलर चीजों को छांट के आपको बता रही हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे structure के टर्म्स में। ठीक है, तो सारे में वर्ब का पहला रूप structure use होगा, सारे में टू यूज होगा और सारे में सब्जेक्ट तो रहेगा ही रहेगा। ठीक है, is am are was were के अपने अपने हिसाब से सब्जेक्ट का इस्तेमाल हो जाएगा, वो भी मैंने आपको बता दिया। और जो शब्द बचा that is having, तो पढ़ रहा है तो हैविंग, वाला है तो अबाउट और सक्षम है तो एबल, इस तरीके से इस्तेमाल इसको करेंगे। क्लियर हो गई बात? तो चलिए ये थी आज की क्लास जहां पर हमने पांच ऐसे कॉन्सेप्ट्स को सीखा जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। पांच concepts is am are was were और इनके एक्सटेंसिव यूजेज, यही कॉन्सेप्ट कहलाते हैं। ठीक है, ये सीख लिया। अब आप इनके ऊपर बेस्ड वाक्यों की प्रैक्टिस करो ट्रांसलेशन करने की, ठीक है। हिंदी में रैंडम जो है वाक्य बनाओ और स्ट्रक्चर्स को यूज करके आप इसको ट्रांसलेट करो, फिर देखो कैसे आप अंग्रेजी बोलना सीख जाते हो। समझ में आ गई बात? क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना। क्लास अच्छी लगी है क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। साथ ही कोई भी कोर्स करनी हो स्पोकन इंग्लिश की, इंग्लिश राइटिंग की, इंग्लिश ग्रामर की, इंग्लिश रीडिंग की, या लेनी हो आपको कोई किताबें, तो आप हमारी ऐप Sanreeti English Academy को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर पर ये मिल जाती है। बेसिक डिटेल, नाम, नंबर, ईमेल आईडी डाल करके आप रजिस्टर कर लीजिए। फ्री में भी क्लासेस हैं वहां पर, पेड क्लासेस भी हैं, आपको वहां पर जैसा आपकी इच्छा आप वहां पर क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। कोई दिक्कत हो तो इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप मैसेज के जरिए। रोज की क्लास अपने मोबाइल पर पाने के लिए व्हाट्सएप और आप हमें व्हाट्सएप का ग्रुप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी ई बुक्स इस वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं, तो यहाँ से भी ले सकते हैं। ये ई बुक्स हैं, पी डी एफ वाली किताबें हैं, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। रोज की क्लासेस आपके फोन तक पहुंच जाएंगी और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में, यानी कि कल। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.